हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारियां। तो एक टेस्ट करेंगे, दोनों साथ में करेंगे, एक राजस्थान Gk का और नगर पालिका अधिनियम वाला पार्ट जो है। राजस्थान Gk के हम टोटल इसमें साठ क्वेश्चंस कवर करेंगे, प्लस चालीस क्वेश्चन है वो नगर पालिका वाला अधिनियम जो है उसके, यानी टोटल है सौ क्वेश्चन की सीरीज है। ये आज का टेस्ट है और ये सुपर फास्ट सीरीज ही है, यानी रिवीजन करवाने के लिए। सुपर फास्ट का मतलब आप लोग समझते हैं, कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करवाने। तो हाईएस्ट आपको बीस मिनट का टाइम मिलेगा और बीस मिनट में सौ क्वेश्चन के आपको आंसर देने। टारगेट रखते हैं कि कम से कम आपके जो हैं वो सत्तर क्वेश्चन सही हो, लेकिन जो भी आपका स्कोर रहे, जितने भी आप सही कर सकते हो कमेंट करके बता देना, और लाइक शेयर नहीं किया तो वो भी कर दीजिए। पीडीएफ आपको पता है कहाँ से लेनी है, टेलीग्राम से, जिसका लिंक है Prahlad Saran सर के नाम से। तो एक बार प्लीज़ सारे के सारे लाइक शेयर कर दीजिए और फिर करते हैं शुरुआत क्वेश्चन नंबर एक से। पहला है कि राजस्थान की किस बोली पर मराठी भाषा का प्रभाव पड़ा है। तो मराठी भाषा का ज़्यादा प्रभाव जो पड़ा है मालवी बोली पर है। मालवी बोली राजस्थान में बोलते हैं, खासतौर से प्रतापगढ़ वाला एरिया जो है, या झालावाड़, और झालावाड़ के अलावा थोड़ा सा कोटा वाला एरिया, जहाँ पर मालवी बोली बोली जाती है। तो राइट आंसर आपका तीन जो है वो सही है। इसका एक, एक क्वेश्चन ये भी आता है कि राजस्थान की ऐसी कौन सी बोली जो राजस्थान से बाहर बोली जाती है, तो मालवी है, जो एमपी वाले क्षेत्र में है, मानी मालवा प्रदेश वाला एरिया है। राजस्थान में से किस जिले में मेवाती भाषा बोली जाती है? मेवाती भाषा बोलते हैं मेवात क्षेत्र में, और मेवात कहते हैं अलवर भरतपुर वाले एरिया को, तो अलवर में। और एक और क्वेश्चन आता है कि मेवाती बोली में साहित्य है वो किस संप्रदाय के हैं? तो एक लालदासी संप्रदाय जी हैं, लालदास जी का जो है, और एक चरणदास जी का जो संप्रदाय है, चरणदासी संप्रदाय वहां पर। और चरणदास जी की दो शिष्या रही है, दयाबाई सहजोबाई, उनके जो साहित्य है वो मेवाती भाषा में देखने को मिलते हैं। अगले इनमें से कौन सा संस्कार जन्म से संबंधित है? तो जन्म से संबंधित कौन सा आता है भी, तो जोड़ोला उतारना, ठीक है। पहली बार जो मुंडन करते हैं, जोड़ोला उतारना उतारना कह दीजिए, तीन नंबर आपका, चार नंबर जो है सही है। अच्छा, राजस्थान में किस रीति रिवाज का संबंध है वो इनमें से विवाह से है, ठीक है। तो विवाह से कौन सा होता है इनमें से? सामेला, सामेला जो है वो किसका है? विवाह से संबंधित एक रीति रिवाज है, तो राइट आंसर आपका डी है। अच्छा, शारदा एक्ट का संबंध किससे है? एक व्यक्ति हैं, आपने नाम सुना होगा, हरविलास शारदा जी, जो एक इतिहासकार भी रहे हैं और समाजसेवी भी रहे हैं। इनका संबंध राजस्थान में अजमेर से थे, जिन्होंने बाल विवाह के लिए शारदा एक्ट जो है पारित हुआ था, इन्हीं के प्रयासों से हुआ था, जो कि बाल विवाह से संबंधित था। एक आपका सही है। बोली जिसमें सुंदरदास जी यानी दादूपंथ के साहित्य हैं। दादूपंथ चलाया था दादू दयाल जी ने, और दादू दयाल जी को हम कहते हैं राजस्थान का कबीर। इनके जो साहित्य है वो हम किसमें मिलते हैं? ढूंढाड़ी भाषा में। ढूंढाड़ी भाषा यानी ढूंढाड़ क्षेत्र में, जयपुर और उसके आसपास के भूभाग में बोली जाती है। जीवित व्यक्ति द्वारा स्वयं को मृत्यु से पहले किए जाने वाला भोज क्या कहलाता है? देखो, किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो मोसर करते हैं, लेकिन जो व्यक्तिगत जीवित हो उसका अगर खर्च करते हैं तो वो जोसर कहलाता है। आदिवासी में इसे कांदिया कह देते हैं या इसे ही लोकाई कहते हैं, और ग्रास्य जनजाति में इसे मेक कह देते हैं। तो कांदिया, लोकाई, मेक जो है ये मृत्यु भोज के ही नाम है। मृत्यु भोज को सामान्यतः मोसर कहते हैं और जीवित व्यक्ति का वो जोसर होता है, बडार विवाह के टाइम पर हो जाता है, जो सामूहिक भोज देते हैं।
अगला है कि जीवन का अंतिम संस्कार यानी टोटल सोलह संस्कार होते हैं, जिसमें तीन जन्म से पहले होते हैं, पंद्रहवां विवाह वाला होता है, उसके बाद में एक ही होता है, वो है अंत्येष्टि जो अंतिम है। डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र में कौन सी बोली बोली जाती है? देखो डूंगरपुर और बांसवाड़ा को दोनों को सम्मिलित रूप से कहते हैं वागड़, और वागड़ में जो बोली बोली जाती है वागड़ी बोली बोलते हैं। वागड़ी बोली को ही कहते हैं बीली बोली। अब कहा किसने था ये बीली बोली? जॉन अब्राहम ग्रियर्सन ने यह नाम दिया था। कि संस्कार के पश्चात जो है ब्रह्मचर्य आश्रम की शुरुआत होती है, तो ब्रह्मचर्य आश्रम की जो शुरुआत होती है वो उपनयन संस्कार के बाद में होती है। बी आपका सही, शिक्षा का जो आ, संस्कार है। अच्छा, शिशु के पहले और तीसरे वर्ष में सिर के पहली बार बाल कटवाए जाते हैं। पहली बार बाल कटवाते हैं उसे जुड़ला उतारना कहते हैं, उसी को मुंडन करना कहते हैं। यही चूड़ाकर्म संस्कार होता है, यानी सारे नाम सही है। अच्छा, कौन सा संस्कार शिशु के जन्म से पूर्व नहीं होते? तो तीन संस्कार होते हैं, आपको याद है। पहला पहला होता है गर्भाधान संस्कार, पुष्पन, सीमांतोन्नयन संस्कार, निष्क्रमण नहीं होता है। अच्छा, किस प्रथा के अनुसार पत्नी अपने पति को छोड़कर किसी अन्य पुरुष के साथ रह सकती है? तो नाता प्रथा है, नाता प्रथा के अकॉर्डिंग होता है, एक आपका सही है। डाकन प्रथा मुख्य रूप से किस जाति में है? देखो भील और मीणा में ज्यादा है। इस पर रोक जो पहली बार लगी थी ये अठारह सौ तिरपन के टाइम पर कहां पर स्वरूप सिंह जी के द्वारा लगाई गई थी। स्वरूप सिंह जी आपको याद है कहाँ के शासक थे? मेवाड़ के महाराणा थे, और मेवाड़ में सबसे पहले रोक लगी थी खेरवाड़ा वाले क्षेत्र में, ठीक है। तो डाकन प्रथा पर रोक कहाँ पर लगी थी? मारवाड़ में लगी थी। बड़ालिया क्या होता है? राजस्थान की संस्कृति में शब्द यूज करते हैं बड़ालिया। बड़ालिया मतलब होता है जो बिचौलिया जो होता है ना, वैवाहिक संबंधों में मध्यस्थता करने वाला जो होता है बिचौलिया, बड़ालिया कहते हैं। अच्छा, राज दरबार में पंक्तिबद्ध तरीके से बैठने की जो रीति थी वो क्या कहलाती थी? मिसल कहते हैं। राजस्थान में सबसे पहले अठारह सौ तैंतीस में कन्यावध को गैर कानूनी है वो कहां पर? हाड़ौती वाले क्षेत्र में, और हाड़ौती में कहें तो कोटा में एक सही है। संत चरणदास जी के साहित्य किस बोली में है? तो अभी पढ़ा था मेवाती भाषा में। चरणदास जी का एक क्वेश्चन भी आया था रीट में कि मुख्य पीठ कहां पर है, तो दिल्ली में है। और नादिर शाह जो थे उनके आक्रमण की भविष्यवाणी किन्होंने की थी? इन्होंने ही की थी। अच्छा, मेलों में अपना जीवन साथी चुनने की परंपरा जो है वो किस जनजाति में ज़्यादा है? तो गरासिया जनजाति, और गरासिया जनजाति ज़्यादा जो रहती है वो सिरोही में निवास करती है, तीसरी बड़ी जनजाति है। ये धारी है। धारी संस्कार किस जनजाति में होता है? तो सहरिया जनजाति में होता है, और सहरिया जनजाति ज़्यादा कहाँ निवास करती है? बारां जिले में निवास करती है। ताड़ना विवाह और मोरबंदिया विवाह ये कौन सी जनजाति में होते हैं? ये गरासिया जनजाति में, तो राइट आंसर आपका बी है। और राजस्थान की किस जनजाति का मुख्य व्यवसाय जो है वो सांपों को पकड़ना है? तो जानते हैं कालबेलिया जनजाति है, बी सही है। राजस्थान की पहली और औपचारिक व्याकरण किसके द्वारा लिखी गई थी? पहली और औपचारिक व्याकरण बताना, याद शब्दकोश नहीं, व्याकरण। व्याकरण जो पहले लिखी थी वो किसने लिखी थी? हेमचंद्र सूरी जी ने।
सहरिया विकास कार्यक्रम किस जिले में? जहां पर सहरिया जनजाति रहती है। सहरिया जनजाति कहां पर रहती है? बारां जिले में। किस जाति में हाकिम राजा का प्याला पीकर खाई जाने वाली कसम सबसे बड़ी मानी जाती है? तो हाकिम राजा का प्याला पीकर कौन सी जनजाति झूठ नहीं बोलती? कंजर जनजाति कभी झूठ नहीं बोलती है। और सहरिया क्षेत्र में कपिल धारा का मेला लगता है कब? कपिल धारा का बारह में, सहरिया जनजाति का कुंभ या आड़ोती का कुंभ कह दीजिए, कार्तिक पूर्णिमा को मेला भरता है। अच्छा, चैत्र विचित्र का मेले का संबंध है कौन सी जनजाति से? गरासिया जनजाति से। प्रेम विवाह का प्रचलन किस जनजाति में ज्यादा होता है? प्रेम विवाह गरासिया जनजाति में जो है वो ज्यादा होते हैं, गरासिया में राइट आंसर सी है। और बड़ी तीज या जिसे आप सातुड़ी तीज कह दीजिए या कजली तीज कह दीजिए, जो कि कहाँ की है? बूंदी की प्रसिद्ध है। क्या बात है? भाद्रपद कृष्णा तृतीया को राइट आंसर आपका बी सही है। अच्छा, राजस्थान में गणगौर की पूजा कब होती है? गणगौर की पूजा होती है चैत्र शुक्ला तृतीया को। चैत्र शुक्ल पक्ष की तृतीया को गणगौर और पंचमी को आती है गुलाबी गणगौर, जो कि कहाँ की प्रसिद्ध है? नाथद्वारा की। की जनजाति में सगाई तय होने की प्रक्रिया में को नानी पेन और विवाह को मोटी पेन कहते हैं। ये नाम कथोड़ी जनजाति में ज्यादा आता है, कथोड़ी जनजाति में डी सही है। अच्छा, संशोधित क्षेत्र विकास कार्यक्रम कब चला था? 78 79 में, एक सही है। अच्छा, वालर जो है वो किस जनजाति का लोक नृत्य है? वालर है गरासिया जनजाति का घूमर कहलाता है। इसके अलावा कूद नृत्य है, एक लूर नृत्य होता है, एक मादल नृत्य भी होता है, मौर्य नृत्य भी होता है, ज्वारा नृत्य भी होता है। कहाँ पर होते हैं? गरासिया जनजाति में। राजस्थान में सर्वाधिक पर्यटन स्थल जो है वो देखने आते हैं। सर्वाधिक पर्यटक है वो कौन से स्थान को देखने ज़्यादा आते हैं? तो जो ऐतिहासिक स्थल है राजस्थान के, राजस्थान के ऐतिहासिक स्थल को देखने के लिए ज़्यादा आते हैं, सी सही है। एक सामाजिक सहकारी संस्था होती है हेलरू। एक तो ये आता है कि हेलरू क्या है, एक सहकारी संस्था है, किस जनजाति में है? तो गरासिया जनजाति में है। अच्छा, बीजा और माला दो उपजातियों के नाम है, किस जनजाति की? तो ये सांसी जनजाति की। सांसी जनजाति भरतपुर में ज़्यादा निवास करती है। एक रस्म का क्वेश्चन बहुत बार आता है, कुकड़ी रस्म होती है जिसमें लड़की को विवाह से पहले अपनी पवित्रता की परीक्षा देनी होती है, तो राइट आंसर एक है। अच्छा, गलत जोड़ी की पहचान करनी है, जलराशि और जिला, गेप सागर डूंगरपुर में है, सही है कि गलत है? ठीक है। कालायना जोधपुर में, चांदवाड़ी दौसा में, गढ़सीसर बीकानेर, ये गलत, गढ़सीसर जैसलमेर वाले एरिया में, डी गलत है। गमेती जो है वो राजस्थान की किस जनजाति के लोगों का नेता होता है? तो गमेती होता है भीलों में, भील जनजाति में। भील जनजाति जो राजस्थान की सबसे प्राचीन जनजाति है। चांद बावड़ी है आभानेरी में। आभानेरी कहाँ पर है? आभानेरी है दौसा में, जहां पर हर्षद माता का मंदिर भी बना हुआ है। देवताओं की साल कहाँ पर है? देखो 33 करोड़ देव देवताओं का मंदिर तो बीकानेर में और साल जो है वो मंडोर जोधपुर में है। प्राचीन काल में राजस्थान का वह क्षेत्र जो जम्बूकरण के नाम से जाना जाता था, जम्बूकरण जो है वो कहते थे केसराय पाटन को, केसराय पाटन वाले एरिया को। और सूंट की साड़ियाँ राजस्थान में कहाँ की प्रसिद्ध है? सूंट की साड़ियाँ राजस्थान में सवाई माधोपुर की, डी सही है।
अच्छा, नादना नामक लहंगे कहाँ में प्रचलित? देखो नादना नामक लहंगे जो है, नादना वस्त्र आदिवासियों में होता है। दूसरा याद रखें सबसे प्राचीन वस्त्र कौन सा है आदिवासियों का सबसे, ठीक है, तो उसे नादड़ा नाम भी मिल जाता है, भी आपका सही है। सीकर में एक गांव है पाटोदा गांव, किसके लिए प्रसिद्ध है? लुगड़ों के लिए प्रसिद्ध है, राइट आंसर आपका बी है। बारी एक आभूषण होता है और बारी नामक आभूषण कहाँ पर पहनते भी, तो ये नाक में पहने जाने वाला एक आभूषण का नाम है। अच्छा, इनमें से कौन सा वस्त्र है जो राजस्थान में प्रतिष्ठा का सूचक माना जाता है? तो प्रतिष्ठा का सूचक क्या होता है? पगड़ी होता है, सी सही है। शार्दुल सिंह की पत्नी बख्त कंवर के द्वारा एक बावड़ी का निर्माण करवाया था, जी की बावड़ी कहाँ पर बनवाई गई थी? ये बनाई झुंझुनू जिले में, तांबा जिले में, सी आपका सही है। और जागीरदार में पहले लोग अपनी शादी में दहेज में कुछ कुंवारी कन्याएं भेजते थे, ठीक है, जागीरदारों में पहले लड़की का विवाह होता था, कुछ कन्याएं देते थे, जिसे डावरिया प्रथा डावड़ी कहते थे, ठीक है, जिसे डावरिया प्रथा या डावड़ी कहा जाता था। ओके, तोरण मारना किसका प्रतीक होता है? ये विजय का प्रतीक होता है, याद रखें, विवाह मत कर देना, भी आपका सही है। अच्छा, स्त्री पुरुषों को दासों के रूप में रखने की परंपरा क्या कहलाती थी? तो दासों को रखने की परंपरा को कहते थे गोला, डी सही है। आदिवासी लोग में प्रचलित लीला मौर्य संस्कार क्या है? लीला मौर्य संस्कार का संबंध है वो विवाह से है, सी आपका सही है। और डेपाड़ा क्या है? भीलों में तंग धोती को डेपाड़ा कहते हैं, तो राइट आंसर आपका एक सही है। और अगला कि जालोर में गांव है लेटा गांव। अच्छा, लेटा गांव क्यों प्रसिद्ध है? लेटा गांव खेसलों के लिए प्रसिद्ध है, खेसलों के लिए एक सही है। और कौन सा रीति रिवाज जो है वो विवाह से संबंधित नहीं है? बिंतोला भी है, गणचोड़ा भी है, डावरिया भी, नागल नहीं है। नागल एक्चुअल में गृह प्रवेश होता है। और आदिवासी में कटकी वस्त्र कौन पहनता है? जो अविवाहित युवतियां होती है, कुंवारी कन्याएं होती है, उनके द्वारा पहना जाता है। रेगिस्तान का जल महल किसे कहते हैं? तो बाटूड़ा का कुआं कहलाता है, जो कि बाड़मेर में गुलाब सिंह जी ने इसका निर्माण करवाया था, तो डी आपका सही है। अच्छा, सहरिया जनजाति का कुंभ किसे कहते हैं? सहरिया जनजाति कहाँ निवास करती है? बारह में। बारह का कुंभ या हाड़ौती का कुंभ किसे कहते हैं? सीताबाड़ी तेजाजी का मेला। तो राइट आंसर क्या है? एक आपका सही है। ओके, कथोड़ी जनजाति की महिलाएं जो है मराठी अंदाज में एक साड़ी पहनती है, उस साड़ी को क्या कहते हैं? उस साड़ी को फड़का कहा जाता है, यानी सी सही है। ओके, आदिवासियों में शब्द होता है नादरा। नादरा क्या है? एक वस्त्र है, यानी सबसे प्राचीन वस्त्र, अभी बताया था नादड़ा सबसे प्राचीन वस्त्र है। ग्रासियों का वह लोक नृत्य जिसके आयोजन में एक हाथ में तलवार दूसरे हाथ में छाता लेकर किया जाता है, इसे ग्रासियों का घूमर भी कहते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? वाला नृत्य, डी सी है। तो ये तो राजस्थान GK के साठ क्वेश्चन थे जो हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अब चालीस क्वेश्चन करेंगे और नगर पालिका वाला पार्ट जो है उसके चालीस क्वेश्चन, इनमें से भी कितने सही कर सकते हैं कमेंट करके बताना है। पहले कि नगर पालिका का वार्डों में विभाजन राजस्थान नगर पालिका अधिनियम दो हज़ार नौ की किस धारा के अंतर्गत है, या नगर पालिका को अलग अलग वार्ड वार्डों में डिवाइड करते हैं और ये धारा नौ में है। नगर पालिका अधिनियम दो हज़ार नौ के अनुसार नगर पालिका की पदावधि कितना यानी कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, तो पाँच वर्ष की टाइमिंग होती है। अच्छा, नगर पालिका अधिनियम दो हज़ार नौ के अनुसार नगर पालिका के सदस्यों के स्थानों की कुल संख्या में से आधे स्थान आरक्षित है। आधे स्थान किसके लिए है, यानी फिर आधे स्थान का मतलब क्या हो गया, पचास परसेंट, जो कि महिलाओं के लिए है, सी सही है।
नगर पालिका अधिनियम 2009 के अनुसार नगर पाल में वार्ड, नगर पालिका में वार्डों की न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए, यानी कम से कम वार्ड कितने, तो तेरह, कम से कम तेरह। नगर पालिका अधिनियम 2009 में नगर पालिका की संरचना में क्या शामिल है, तो नगर पालिका में कौन कौन शामिल हो सकते हैं, तो वहाँ के विधायक, वहाँ के सांसद और नगर पालिका प्रशासन का विशेष ज्ञान रखने वाला व्यक्ति भी शामिल है, तो डी आपका सही है। वास्तव में नगरीय निकायों की संख्या जो है वो कितनी है, तो दो सौ तेरह, राइट आंसर बी है। अच्छा, नगर पालिका की स्थापना राजस्थान नगर पालिका अधिनियम 2009 की किस धारा के अंतर्गत है, तो नगर पालिका की स्थापना का जो प्रावधान है वो किस में है, धारा पाँच में है, धारा पाँच में है। और राजस्थान नगर पालिका अधिनियम 2009 में राज्य सरकार प्रकाशित अधिसूचना द्वारा किसी स्थानीय क्षेत्र को नगर पालिका घोषित कर सकती है, यानी किसी भी क्षेत्र को नगर पालिका घोषित कर सकती है। कौन घोषित कर सकता है, राज्य सरकार कर सकता है। और कौन सी धारा में है, ये धारा तीन में है। नगर पालिका अधिनियम 2009 में एक शब्द होता है भूमि शब्द। अच्छा, भूमि में क्या क्या शामिल करते हैं, तो मकान दुकान दोनों शामिल होती है, मकान भी है दुकान है, दोनों किसमें, भूमि में, सी सही है। और राजस्थान नगर पालिका अधिनियम 2009 में सार्वजनिक मार्ग में क्या क्या शामिल कर सकते हैं, सार्वजनिक मार्ग में क्या क्या आते हैं, तो सार्वजनिक मार्ग भी हैं, सार्वजनिक गली भी हैं, दोनों ही आते हैं इसमें, दोनों ही नगर पालिका में ए बी सही है। अच्छा, राजस्थान नगर पालिका अधिनियम 2009 के अंतर्गत सदस्यों की निर्ता क्या है, तो या तो अपराध सिद्ध हो जाए, या न्यायालय जो है उनको दिवालिया घोषित कर दे, या दो से ज़्यादा अगर उनकी संतान हो तो सारे सही है, डी सही है। नगर पालिका अधिनियम 2009 की धारा 24 जो है, 24 में क्या प्रावधान है, 24 में यह है कि निर्वाचन की साधारण निर्योग्यताएं बताई गई है। अगर निर्योग्यता बतानी हो कि कौन सी धारा में है तो धारा 24 में है। अगला है कि राज्य नगर पालिका अधिनियम 2009 की किस धारा में यानों, ध्वनि विस्तारकों, बैनर, होर्डिंग आदि का उपयोग पर रोक संबंधी प्रावधान है। जितने भी बैनर है या होर्डिंग लगते हैं इनके प्रावधान धारा 23 के अकॉर्डिंग होता है। नगर पालिका अधिनियम 2009 की किस धारा में एक से अधिक वार्डों से निर्वाचन लड़ने पर रोक है कि एक व्यक्ति एक से ज़्यादा वार्डों का चुनाव नहीं लड़ सकता, और ये रोक कौन से धारा में है, धारा 22 में है। नगर पालिका अधिनियम 2009 की किस धारा में नगर पालिका का सदस्य बनने के लिए अहित व्यक्ति के बारे में प्रावधान है, यानी जो सदस्य बनना चाहता है उसके प्रावधान जो धारा 21 में है। धारा किस में, 22 में क्या है कि एक से ज़्यादा वार्डों के साथ चुनाव नहीं लड़ सकते। 23 में क्या है कि जो ध्वनि विस्तारक हैं, बैनर है, होर्डिंग है, उन पर रोक लगाने के प्रावधान है। नगर पालिका अधिनियम 2009 की किस धारा के अधीन जिला निर्वाचन अधिकारी का प्रावधान है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जिला निर्वाचन अधिकारी का जो प्रावधान है वो धारा 17 में आता है, किसमें, 17 में, एक सही है। नगर पालिका अधिनियम 2009 की धारा 15 में क्या है भी, 15 में मिथ्या घोषणा, झूठी घोषणाओं के बारे में सी सही है। और निर्वाचन नामावली में किसी का नाम नहीं होगा, काट दिया जाएगा। किसका नाम नहीं होगा, भारत का नागरिक ना हो तो नाम नहीं हो सकता, न्यायालय के द्वारा विकृत घोषित कर दिया हो तो नहीं हो सकता, भ्रष्ट आचरण दोषी हो तो नहीं, तो उपयुक्त सभी, राइट आंसर डी है।
निर्वाचन नामावली तैयार किसके द्वारा की जाती है? निर्वाचक नामावली तैयार की जाती है वो रजिस्ट्रीकरण अधिकारी के द्वारा, निर्वाचक रजिस्ट्रीकरण अधिकारी के द्वारा तैयार की जाती है, सी सही है। नगरपालिका निर्वाचन करने का अधिकार कौन सा है, किसका है, कौन निर्वाचन करवाता है? तो राज्य निर्वाचन आयोग करवाता है, राज्य निर्वाचन आयोग। नगरपालिका अधिनियम 2009 में उपाध्यक्ष से नगर निगम के मामलों में अभिप्रेत होता है, कौन? उप महापौर, उप महापौर बी सही है। नगरपालिका अधिनियम 2009 में अध्यक्ष से क्या से है? अध्यक्ष का मतलब होता है जो नगरपालिका का अध्यक्ष है या नगर परिषद में सभापति है या नगर निगम में महापौर है, सारे आते हैं अध्यक्ष में, बी सही है। और नगरपालिका अधिनियम 2009 में जिस व्यक्ति ने अपनी स्वयं की भूमि पर कॉम्प्लेक्स बनवाया हो कहलाता है, स्वयं की भूमि पर बनवाया हो उसे भवन निर्माता कह दीजिए, विकासकर्ता कह दीजिए, दोनों ही शब्द यूज कर सकते हैं, ए बी दोनों सही है। और राजस्थान नगर पालिका अधिनियम 2009 में भवन संरचना में क्या क्या शामिल है? तो भवन संरचना में आप क्या क्या लेंगे? भवन में सब कुछ आप दीवार भी आएगा, फर्श भी आएगा, बालकनी भी आएगी, सारी आएंगे, तो डी आपका सही है। नगरपालिका अधिनियम 2009 के अंतर्गत नगरपालिका उपाध्यक्ष अपना त्याग पत्र अगर देना चाहे तो किसे देंगे? उपाध्यक्ष अगर त्याग पत्र देंगे तो अध्यक्ष को देंगे, अध्यक्ष को बी सही है। और नगरपालिका अधिनियम 2009 में अंतर्गत प्रत्येक नगरपालिका में क्या होगा? एक अध्यक्ष होगा, एक उपाध्यक्ष होगा, एक अध्यक्ष एक उपाध्यक्ष हो गए, तो सी सही है। नगरपालिका अधिनियम 2009 की धारा 38 में क्या प्रावधान है? 38 का संबंध किससे है? तो 38 वह त्याग पत्र से। जैसे उपाध्यक्ष अगर त्याग पत्र देंगे तो किसको देंगे? अध्यक्ष को। त्याग पत्र है धारा 38 में। नगरपालिका अधिनियम 2009 की धारा 37 के अधीन शपथ लेने में विफल होने पर क्या होगा? पहला तो सबसे याद रखिए कि तो शपथ वाला प्रावधान है वो कौन सी धारा में है? धारा 37 में है। अगर विफल हो जाते हैं तो दोबारा शपथ लेने का मौका दिया जाएगा, पद रिक्त माना जाएगा या सदस्य दे दी जाएगी या जुर्माना दिया जाएगा। तो क्या होगा? पद रिक्त माना जाएगा, बी है वो आपका सही है। नगरपालिका अधिनियम 2009 के अंतर्गत नगरपालिका सदस्य को हटाया जा सकता है। कैसे हटा सकते हैं? एक तो यह कि बिना कोई इजाजत के अगर 3 बैठक में भाग ना लो तो हटाया जा सकता है, पद का दुरुपयोग करे तो भी हटाया जा सकता है, कर्तव्य जो है वो पालन ना करे उनमें असमर्थ हो तो भी हटाया जा सकता है, यानी डी सही है। नगरपालिका अधिनियम 2009 के अंतर्गत नगरपालिका सदस्य पद की शपथ का प्रावधान है। अभी भी बताया था शपथ किसमें? धारा 37 में है। नगरपालिका अधिनियम 2009 के अंतर्गत जिला न्यायाधीश के आदेश से निर्वाचित संबंधी मामलों में अपील की जा सकती है। तो निर्वाचन से संबंधी मामलों की अगर अपील करेंगे तो कहाँ करेंगे? उच्च न्यायालय में कर सकते हैं, उच्च न्यायालय में सी सही है। नगरपालिका अधिनियम 2009 में निर्वाचन याचिका का प्रावधान किसमें है? निर्वाचन याचिका का क्वेश्चन मैंने पहले भी करवाया था, 31 में है, यानी बी सही है। और राजस्थान नगर पालिका अधिनियम 2009 में भ्रष्ट आचरण माना जाएगा। भ्रष्ट व्यक्ति किसे मानेंगे? अगर वो मतदाता को रिश्वत देता है तो भ्रष्ट माना जाएगा। धर्म जाति के नाम पर अगर घृणा फैलाता है तो भी, अ, उसे क्या माना जाएगा? आ, भ्रष्ट आचरण माना जाएगा। और प्रतिद्वंदी यानी विपक्षी जो है उनको अगर धमकी देता है तो भी भ्रष्ट माना जाएगा। यानी सारे ही रीजन हो सकते हैं, डी सही है। नगरपालिका अधिनियम 2009 की किस धारा में आकस्मिक रिक्तियों को भरने के प्रावधान है? जो पद खाली होते हैं उन्हें उपचुनाव के द्वारा भरने के प्रावधान है 27 में, 27 में।
और राजस्थान नगर पालिका अधिनियम 2009 की धारा बावन में क्या है? धारा बावन जो है वो वहां पर सदस्यों के अधिकारों के प्रावधान है, सदस्यों की अधिकारों के प्रावधान है, बी सही है। एक कैलेंडर में नगर पालिका की न्यूनतम कम से कम बैठक कितनी होनी चाहिए? छह होनी चाहिए। और एक बैठक में इसमें कितनी मतलब टाइम हो सकता है? तो दो महीने या साठ दिन का। राजस्थान नगर पालिका अधिनियम 2009 में किस धारा में बैठक बुलाने का प्रावधान है? तो अभी पढ़ा था हमने, बैठक बुलाने का प्रावधान तो है इक्यावन में। साल में बैठक कितनी? छः। और टाइमिंग कितना होना चाहिए? दो माह या साठ दिन में के बाद ही बैठक हो। राजस्थान नगर पालिका अधिनियम 2009 में नगर पालिका की सामान्य बैठक कितने दिन में एक बार बुलाने का प्रावधान है? तो अभी पढ़ा था दो माह में या साठ दिन में एक बार बुलाने का प्रावधान है। और नगर पालिका अधिनियम 2009 की धारा 50 के अधीन नगर पालिका विघटन पर कागज पत्र संपत्ति कार्यभार सौंपा जाएगा। किसको सौंपे? अगर विघटन हो जाएगा तो किसके द्वारा? धारा 322 के द्वारा जो नियुक्त व्यक्ति होगा उसे सौंपेंगे, याद रखना धारा 322। और राजस्थान नगर पालिका अधिनियम 2009 की धारा 50 का संबंध किससे है? तो धारा 50 जो है उसमें क्या है? कार्यभार सौंपने का। किसे? कार्यभार सौंपने का। और भी पढ़ा था किसको सौंपने का? नियुक्त व्यक्ति को। राइट आंसर सी है। तो ये थे 40 क्वेश्चन, यानी 60 प्लस 40 कितने सही किए हैं आप कमेंट करके बताओ। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगी जिसका लिंक है Prahlad Saran सर के नाम से। एग्जाम नगरी ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो ये भी कर लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, एक नए सेशन में, नई क्लास में। उम्मीद है कि ये सीरीज आपको पसंद आई होगी। हालांकि राजस्थान Gk के ज़्यादा क्वेश्चन एक, एक दो ही टॉपिक से थे, और वो इसलिए कि अगर आपको ये सीरीज पसंद आई तो ये सौ सौ क्वेश्चन के डेली हम टेस्ट करेंगे आपके इस एग्जाम के लिए, और राजस्थान Gk के लिए अलग से कंप्लीट डेली आठ बजे लाइव टेस्ट करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.